जजपा भाजपा सहेत राजनेतिक पार्टियों के नेता अगर गाउं में आते हैं तो वे अपने शारीरिक जानमाल के नुबसान का खुद जिमेवार होंगे ऐसा चेतावनी बोड गाउं तलवाडा के ग्रामिनों ने गाउं के प्रवेश द्वार पर लगा दिया है मौके पर किसान संगर्ज समीती ब्लाग प्रधान लाप सिंग, उपरधान बाबु सिंग, अजैब सिंग, दर्शन सिंग, हरपाल सिंग, हरविंदर सिंग, बैनिवाल, भान सिंग, बिंदर सिंग, पाला सिंग वे जग्गी महल सहित अन्य किसान नेता वे ग्रामिन मौजूद रहे पत्रकारों से बाचीत करते हुए युवा निता जगी महल ने कहा कि वे नहीं चाहते कि मोधी खटर सरकार के खिलाफ जारी किसान मजदूर आरती अंदोलन का राजनेतिक कर्ण हो वहीं एक अन्य किसान नेता हरविंदर सिंग बैनिवाल ने कहा कि हम चाहते हैं कि जजपा भाजपा ही नहीं किसी भी राजनेतिक पार्टी का नेता हमारे गाउं में नया कर अपनी राजनेति नय करे नोने बताया कि किसान मजदूर आरती किसी भी राजनेतिक पार्टी से मोधी सरकार द्वारा खेती के खिलाफ बनाए गए तीनों कानूनों के किलाफ हैं तथा जब तक सरकार तीनों काले कानून खारिज नहीं करती सभी एकजुट हैं और सनभर्श करते रहेंगे बैनिबाल ने कहा कि गाउं के समस्त ग्रामन किसान एक जूट रहें इसलिए ही राजनेतिक पार्टी के नेताओं की गाउं में एंट्रीब बंद कर दी गई है विशेशकर भाजपा जज़पा नेताओं की आज गाम तलबाडा में किसान जूनियन बपारी एकता और मजदूरों के सभी संगटनों ने मिलकर गाम तलबाडा के गुर्दवारा के सामने एक मीटिंग रखी थी जिसमें सभी किसानों ने मिलकर सभी राजनेतिक पार्टियों का बेशकर किया है ताकि वो आगे से कोई भी राजनेती के पार्टी हमारे किसानों के बिलों के मुद्दे के उपर राजनेती ना कर सकें इसलिए हम सभी किसान मजदूर और बपारी एकता संगठनों ने एकठे होकर सभी राजनेती के पार्टियों का गाम में पूर्न रूप से प्रतिबंद लगाया है आने पर जदी गामे गुसेगा जा गामे आने की कोशिश करेगा उनके साथ बही सब होगा जो छे तारीकों किसानों के साथ सिरसा में हुआ था हमारे साथ उस दिन बहुत बुरी गटना हुई है उन्होंने हमारे साथ लाठी चार्ज भी किया सरकार ने हमें आंतकबादी तक गोशित कर दिय अभी वो चाइना से कह रहे हैं इसलिए हम सभी किसान, मिजदूर और बपारी सब इकठे होके आज गाम तलवाडा में हमने एक मश्वरा पास किया है जिसके तहत हम गाम में किसी भी राजनितिक पार्टी के निता क्याने पर पूर्ण रूप से प्रतिमंद लगा है और उसके देश विदेश के तमाम ख़परों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें सच कहूं और बेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपदेट सबसे पहले